बिजनौर के थाना किरतपर पुलिस ने मुख्विर की सूचना पर नजियवाद रोट के शाहुपुर सूका कोकीन की तसक्री करने वाले दो लोगों को गरफतार किया है बताया जा रहा है कि इस कोकीन की कीमत 50 लाग रुपे बताई है उदर पुलिस अधिक्षक प्रभाकर चौदरी ने बताया कि करतपर पुलिस ने इस काम से जुड़े दो लोगों को गरफतार किया है जिनका नाम राहूल कश्चप और बेगराज बताया जा रहा है इनारव उपियों को पुलिस ने गरफतार किया इनसे पूस्ताज जारी है पचास लाग रुपे की कोकीन की तसक्री करने वाले दो लोगों को पुलिस ने मुगविर की सूचना पर गरफतार किया इसमें जनपत में इनके साथ काम करने वाले लोगों का पता लगा कर उने भी ग्रफतार करके इस काम को करने वाले लोगों पर अंकुछ लगाया जाएगा ये नजीबाबाद रोड से दो संदिक लोग पुलिस को इनफोर्मेशन विली थी इंटेलिजेंस था हमारे पास इसमें दो लोग पकड़े गए और कस्टेड ऑफिसर के पस्टेटी में इनकी तलासी देली गए बाद में पुरेंचिक से टेस्ट दिवा तो इनके पास चार सो ग्राम कोखी में जिसकी कीमत लापो रुप में में पताई जा रही बीस से पचीस लाग या अन और भी ज्यादा हो सकती है और अभी प्रतम दिरिश्टिया पता चला है कि यह लोग हापोल्ड से लेकर के आ रहे थे आगे की चेन कहां तक है यह इनविस्टिकेशन की बाद पता चलेगा इनकी गिरफ्तादी की गई है और अभी इस दिर्प कूस्ताच की जा रही है जो भी इंट्रोगेशन में सामने आएगा वो इसके अधार प्रताफ़ कीजिए तैंक